दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल तैयारी जीत में। आज हम देखने वाले हैं हमारा घर हमारा विद्यालय प्रयास प्रोजेक्ट कार्य चरण दो वाला, यहाँ पर जो गर्मियों में आपको ये प्रोजेक्ट हल करने के लिए दिया गया था, पर जो विद्यार्थी स्कूल नहीं गए थे गर्मियों के टाइम पे, तो उनको ये जून और जुलाई महीने में दिया होगा भरने के लिए। ये प्रोजेक्ट आपको कंप्लीट करके स्कूल में जमा कराना है, इससे आपको मार्क्स मिलते हैं। तो ये कितने के लिए दिया गया ये प्रोजेक्ट, यहाँ पर ये छः से लेकर आठ तक का हम हल देखने वाले हैं। यहाँ पर प्रोजेक्ट जो आपको दिया है, इस प्रोजेक्ट कार्य का हम तेरहवां भाग देखने वाले हैं। एक से लेकर बारह भाग हम पहले ही देख चुके हैं। यदि आपने नहीं देखे हैं तो इस वीडियो के लास्ट तक आपको वीडियो मिल जाएगा लास्ट में, तो आप उस पर क्लिक करके पूरा भाग देख लीजिएगा। आइए वीडियो को शुरू करते हैं बिना टाइम खराब किए। यदि आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, जिससे कि सबसे पहले आपके पास वीडियो पहुंच सके। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। आज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं प्रोजेक्ट कार्य तेरह का हल, यानी पार्ट तेरह देखने वाले हैं। तो इसमें पढ़ लेते हैं क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है। आपके घर में समतल पृष्ठ वाली बहुत सी वस्तुएं उपलब्ध हैं, यानी जिस प्रकार से का आईना होता है, जिस प्रकार की दीवार होती है, उसे हम समतल कहते हैं। उनके नाम लिखकर उनकी लंबाई चौड़ाई मापकर क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए और सारणी में लिखिए। कम से कम पांच वस्तुएं लिखनी है। तो किस प्रकार से लिखते हैं इनको देख लीजिए। पहले वस्तु का नाम लिखना है, यहाँ पर, यहाँ पर लंबाई, यहाँ पर चौड़ाई और इनका यहाँ पर क्षेत्रफल निकालना है। तो क्षेत्रफल का सूत्र आपको पता होना चाहिए, क्या होता है क्षेत्रफल का सूत्र। तो यहाँ पर क्षेत्रफल का सूत्र दो प्रकार की होंगी, समतल वस्तुएं केवल दो प्रकार की हो सकती हैं, या तो होगी तुम्हारी वर्गाकार या फिर हो सकती है आयताकार। दोनों का फॉर्मूला होता है आपका लंबाई गुणित चौड़ाई, ठीक है। तो लंबाई गुणित चौड़ाई हो जाएगा आपका यहाँ पर फॉर्मूला, तो याद रखेंगे आप, लंबाई गुणित चौड़ाई ये फॉर्मूला होता है। तो देख लीजिए यहाँ पर इसी से निकालेंगे। तो पहले हमने लंबाई ली है नब्बे और चौड़ाई ली है तीस, तो यहाँ पर क्षेत्रफल निकालेंगे तो इन दोनों का गुणा करेंगे, यानी सत्तर यहाँ पर करेंगे नब्बे और तीस का गुणा करेंगे, तो नब्बे और तीस का गुणा करिए आ जाएगा। तो यहाँ से करेंगे नौ तीन सत्ताईस और दो जीरो के दो जीरो लिख देंगे, तो ये सत्ताईस सौ क्षेत्रफल हो जाएगा। इसके बाद अगला दिया है पुस्तक, इसकी लंबाई है छब्बीस सेंटीमीटर और चौड़ाई है अठारह सेंटीमीटर। इनका दोनों का गुणा करेंगे आप तो आपका आ जाएगा यहाँ पर चार सौ अड़सठ, गुणा कर लीजिएगा आप। इसके बाद मोबाइल है अगला, तो इसकी लंबाई कितनी पंद्रह सेंटीमीटर और यहाँ पर चौड़ाई कितनी है छः सेंटीमीटर। इनका गुणा करेंगे दोनों का तो कितना आ जाएगा हमारा पंद्रह छक्का नब्बे। तो यहाँ पर ये क्षेत्रफल हो जाएंगे, क्षेत्रफल हमेशा वर्ग में आते हैं। इसके बाद अगला दिया गया माचिस की डिब्बी, पाँच सेंटीमीटर लंबाई है और चौड़ाई इसकी तीन सेंटीमीटर है। इन दोनों को गुणा करेंगे आप तो पाँच तीन कितना हो जाएगा पंद्रह हो जाएगा। इसके बाद अगला देखते हैं, अगली हमारा क्या दिया गया है अगला, तो यहाँ पर अगला दिया गया है यहाँ पर दरवाज़ा। तो दरवाजे को देखना है, दरवाजे का कितना दिया है, तो दरवाज़ा यहाँ पर लंबाई दी है इसकी डेढ़ सौ और चौड़ाई दी है पचास, इनका दोनों गुणा करेंगे तो पंद्रह पाँच पचहत्तर यानी कि पचहत्तर, और यहाँ पर डबल जीरो हो जाएगा। सॉरी फ्रेंड्स, थोड़ा गड़बड़ हो चुका है यहाँ पर, तो ये डबल जीरो आएगा। इसमें कितने हो जाएंगे, दो जीरो आ जाएंगे यहाँ पर, तो यहाँ पर हो जाएगा सेवन फाइव डबल जीरो, तो ये इसका आंसर हो जाएगा सेवन फाइव डबल जीरो। इसके बाद अगला देखेंगे, कंपास बॉक्स में लंबाई है सत्रह, चौड़ाई है सात, तो कितना हो जाएगा इसका, दोनों को गुणा कर देंगे सत्रह सत मतलब यहाँ पर सत्रह सात एक सौ उन्नीस आ जाएगा तुम्हारा, तो एक सौ उन्नीस हो जाएगा। इसके बाद दर्पण का निकालेंगे तो इनका दोनों गुणा कर देंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, तीन दूनी छः और दो जीरो के दो जीरो, यहाँ पर क्षेत्रफल हो जाएगा। तो यहाँ पर इस प्रकार से आप सभी के जितने लिखे हुए हैं सबके यहाँ पर निकाल लेंगे। मस्त, यहाँ पर कुछ नहीं करना है आपको, यहाँ पर इनका गुणा करके जस्ट यहाँ पर इस डिब्बे में लिख देना है। तो आप लिख लेंगे यहाँ पर, इनके आंसर यहाँ पर आपको दिख रहे होंगे। इसी प्रकार से लिखना है, क्षेत्रफल हमेशा इसी भाग से, मतलब जो मेथड होता है उसी से निकालते हैं, विधि से। तो यहाँ पर अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया है, अगला क्वेश्चन दिया गया है किस वस्तु का क्षेत्रफल सबसे अधिक है। तो किस वस्तु का क्षेत्रफल सबसे अधिक है, तो यहाँ पर देख लेते हैं। क्षेत्रफल मतलब इस वाली लाइन को देखना है सबसे ज़्यादा किसका है। तो इसमें सबसे बड़ा कौन सा है, यहाँ पर ये सात सौ है, सात सौ पचास। इसमें सबसे बड़ा कौन सा है, सात सौ पचास। अब आगे देखते हैं, अगर इससे कोई बड़ा होगा तो, तो बिल्कुल है। यहाँ पर सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल किसका है, यहाँ पर तो मेज का है, ध्यान रखेंगे। मेज का कितना है, सत्ताईस डबल जीरो। कितना है, सत्ताईस डबल जीरो। और यहाँ पर जो यहाँ पर दरवाजे का था, तो दरवाजे का कितना था, पचहत्तर सौ था, क्योंकि हमने गुणा किया था पंद्रह का इसमें पाँच में और जीरो के जीरो लिखे थे दोनों, तो हमारा आया था पचहत्तर सौ। तो सबसे बड़ा आपका क्षेत्रफल है वो किसका है, दरवाजे का है। यहाँ पर कितना है, पचहत्तर सौ है। तो यहाँ पर हो जाएगा इसका आंसर, दरवाजे का क्षेत्रफल सबसे अधिक है। कितना है और सेवन फाइव डबल जीरो है, ये आपका क्षेत्रफल था इसका। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया है, तो अगला क्वेश्चन हमारा यहाँ दिया गया है आपका, दी गई वस्तुओं में सबसे कम क्षेत्रफल वाली वस्तु का नाम व क्षेत्रफल कितना है। तो यहाँ पर देख लेते हैं, यहाँ पर मैंने लिखा है, आप लेकिन इसमें देखेंगे सारणी में, यहाँ पर सारणी में सबसे कम कौन सा है, तो इस वाले में सबसे कम कौन सा है, एक सौ उन्नीस है आपका, इसके एक सौ उन्नीस, और इसमें देख लीजिए इस एक सौ उन्नीस से छोटी है कौन सी आपकी, पंद्रह है। तो किसका है, माचिस की डिब्बी का, और कितना है, पंद्रह। तो बस यही आपका इसका आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पर लिखेंगे माचिस की डिब्बी और कितना है, पंद्रह सेंटीमीटर। तो यहाँ पर जस्ट आपको लिस्ट में से नहीं देखना है, यहाँ पर जो लिखा हुआ है इसी में से आप देखते चलेंगे। अगला देखेंगे दरवाजे का क्षेत्रफल और पुस्तक के क्षेत्रफल में कितना अंतर है, मतलब कितनी अधिक है। तो यहाँ पर दरवाजे का क्षेत्रफल हमारा पचहत्तर सौ था, यानी सेवन फाइव डबल जीरो था। इसके बाद पुस्तक का क्षेत्रफल कितना है इसको देख लेते हैं, यहाँ पर सारणी में जाकर देख लेते हैं कितना है, सारणी में से कोई मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पर किताब का देखेंगे आप, तो इस वाले में किताब नहीं है, इस वाले में है पुस्तक। तो पुस्तक का कितना हमारा चार सौ अड़सठ और दरवाजे का कितना है आपको पिचहत्तर सौ। तो इन दोनों को गुणा करेंगे आप, यहाँ पर मतलब गुणा क्यों, यहाँ पर घटाना है, तो दोनों को घटा लेंगे आप, तो यहाँ पर आपको हो जाएगा आंसर, ये रहा आपका। तो दरवाजे का हमारा कितना है पिचहत्तर सौ, यानी seven five double zero, seven five double zero, seven five double zero, और इसका कितना है यहाँ पर इतना हो जाएगा। आप दोनों को घटा लेंगे तो आपको पता चल जाएगा कितना अंतर है। तो इसका आंसर आएगा आपका सेवन जीरो थ्री फाइव, मतलब सेवन जीरो थ्री टू, जो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा। ये इसका आंसर हो जाएगा तीसरे क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चौथा क्या दिया गया हमारा चौथा क्वेश्चन। तो यहाँ पर आप लिखेंगे इसके बाद में तीसरे क्वेश्चन के अथवा में, अतः में, अतः दरवाजे का क्षेत्रफल पुस्तक से क्षेत्रफल से सात हज़ार बत्तीस वर्ग सेंटीमीटर अधिक है। इसके बाद अगला देखेंगे चौथा, सबसे अधिक क्षेत्रफल व सबसे कम क्षेत्रफल में कितना अंतर है। तो सबसे ज़्यादा है आपका पचहत्तर सौ और सबसे कम है आपका पंद्रह, दोनों को घटा देंगे आप तो कितना आ जाएगा आपका, तो यहाँ पर आपका आ जाएगा चौहत्तर पिचासी। कितना आ जाएगा चौहत्तर पिचासी, यहाँ पर अंतर आ जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा चौथे वाले का। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं पाँचवा। तो पाँचवा हमारा क्वेश्चन क्या दिया गया है, पाँचवा क्वेश्चन देखने से पहले यदि आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को ऑन कर लीजिए जिससे कि आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और साथ ही साथ इस वीडियो के अंत में आपको यहाँ पर प्लेलिस्ट मिल जाएगी, एक से लेकर बारह तक के पूरे वीडियो आपको मिल जाएंगे उसमें। ये हम तेरहवें का देख रहे हैं सोल्यूशन, तो यहाँ पर क्या दिया गया है इसको देख लीजिए। तो यहाँ पर दिया गया हमारा सारणी से क्षेत्रफलों को आरोही क्रम में लिखना है। आरोही को समझा देता हूँ किस प्रकार से रखेंगे। जैसे यहाँ पर लिखा है छोटा आ और यहाँ पर लिखा है, मतलब यहाँ पर लिखा है बड़ा आ और यहाँ पर लिखा है छोटा आ। तो छोटा आ से बड़ा की ओर चलते हैं, मतलब गिनती एक से लेकर सौ तक की ओर चलते हैं, तो इसे बोलते हैं आरोही। और उल्टा लिखें अगर तो उसे बोलते हैं अवरोही। तो यहाँ पर छोटा आ से यहाँ पर बड़ा आ लिखा हुआ है थे यहाँ पर आरोही में, तो यहाँ पर छोटे से बड़े की ओर जाएंगे, मतलब पहले सबसे छोटा फिर उससे बड़ा फिर उससे बड़ा, ऐसा लिखेंगे। तो जिस प्रकार से इसमें लिखा हुआ है आप इस प्रकार से लिख लीजिए तो आपका पूरा कंप्लीट आंसर हो जाएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।